हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल TECH SEEK PRO में। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CMTI central manufacturing technology institute में बेसिकली ITI, diploma, B.Tech और ग्रेजुएशन वालों के लिए जो विभिन्न पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है उसके बारे में हम डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। सबसे मेन बात क्या है इस पोस्ट की कि यहाँ पर इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपको ना ही कोई फ़ीस देनी है, means no fee and second thing no exam, और ना ही यहाँ पर कोई आपका WRITTEN TEST होने वाला है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपको कोई ना फीस देनी है इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते समय और ना ही इसमें कोई एग्ज़ाम होने वाला है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं CMTI का ब्रीफ इंट्रोडक्शन कि CMTI है क्या। तो CMTI का फुल फॉर्म है सेंट्रल मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट, जिसे शॉर्ट फॉर्म में CMTI कहते हैं। ये तुमकुर रोड बेंगलोर में स्थित है। ये बेसिकली एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है, R and D research and development centre के अंतर्गत आता है, जो कि हैवी डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। ठीक, तो CMTI में काफ़ी सारे नए प्रोजेक्ट आते रहते हैं, जिसके हिसाब से वो और समय-समय पर वैकेंसीज निकालते रहते हैं। तो इस दौरान यहाँ पर दो दिन पहले आप लोगों के लिए वैकेंसी निकाली गई है ITI, diploma, B.Tech, BSc और MBA वालों के लिए। तो बात कर लेते हैं किस पोस्ट के लिए कितनी कितनी वैकेंसी। तो सबसे पहले बात की जाए ITI वालों के लिए, तो इसको हम यहाँ पर प्रोजेक्ट असिस्टेंट के नाम से जानते हैं। तो प्रोजेक्ट असिस्टेंट फर्स्ट में बेसिकली वैकेंसी है ITI in air conditioning and refrigeration. जिनकी ITI air conditioning refrigeration है उनके लिए यहाँ पर दो पोस्ट निकाली गई है। और जो दूसरा है प्रोजेक्ट असिस्टेंट टू, इसमें ITI in electrical engineering. अगर आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में फर्स्ट क्लास ITI है, मीन सिक्सटी परसेंट से अबव है, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, वायरमैन तीनों ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पर आपको रिलेटेड ट्रेड में दो ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, बात की जाए वर्क ड्यूरेशन क्या रहने वाला है, तो यहाँ पर जो project assistant first, project assistant second में जो ITI वालों का है बेसिकली दो साल का रहने वाला है, मीन्स दो साल के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आप लोगों को रखा जाएगा और आपका पे स्केल कितना होगा, अट्ठारह हज़ार पर मंथ आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। नेक्स्ट बात की जाए प्रोजेक्ट असिस्टेंट सेकंड की, जिसमें बेसिकली DIPLOMA वाले आते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो प्रोजेक्ट असिस्टेंट सेकंड में है वो first class diploma in mechanical engineering वालों के लिए है। ठीक, तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग वालों के लिए कितनी पोस्ट है DIPLOMA वालों के लिए, तो यहाँ पर एक पोस्ट निकाली गई है DIPLOMA वालों के लिए। नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट असिस्टेंट सेकंड में first class diploma in metrology या फिर B Sc.
फिजिक्स केमिस्ट्री में है तो आप प्रोजेक्ट असिस्टेंट सेकंड के पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। बात की जाए प्रोजेक्ट असिस्टेंट सेकंड की सैलरी कितनी होती तो इनकी सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ होती है। इनका भी वर्क ड्यूरेशन कितना होने वाला है, जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग DIPLOMA है उनका दो ईयर का होगा, और जो DIPLOMA इन मेट्रोलॉजी या फिर B Sc फिजिक्स और केमिस्ट्री में है उनका वन ईयर का वर्क ड्यूरेशन रहने वाला है। यहाँ पर आपको भी एक्सपीरियंस मांगा गया है टू ईयर का DIPLOMA वालों के लिए, वन ईयर मांगा गया है मेट्रोलॉजी या फिर फिजिक्स में अगर आप केमिस्ट्री है या फिर मैथ सॉरी फिजिक्स और केमिस्ट्री है B Sc में तो आपके पास वन ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट बात की जाए प्रोजेक्ट फेलो जो कि B. Tech वालों के लिए है, तो प्रोजेक्ट फेलो फर्स्ट जिसमें एमएससी मांगी गई है, इनकी बात की जाए पे स्केल तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, टू ईयर के लिए है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट फेलो सेकेंड, इनका थर्टी थाउजेंड सैलरी रहने वाला है टू ईयर के लिए। यहाँ पर first class B B tech in electronics and communication engineering में मांगा गया है। प्रोजेक्ट फेलो थर्ड, इनकी भी सैलरी थर्टी थाउजेंड है दो ईयर के लिए। First class B E B tech in electronic and electrical engineering. Next project fellow third की बात की जाए तो यहाँ पर first class B in mechanical engineering with two year working experience. अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपने B. Tech कर रखा है, अगर आपके पास दो ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी सैलरी होगी थर्टी थाउजेंड पर मंथ। यहाँ पर दो नंबर ऑफ पोस्ट हैं, दो ईयर आपका वर्क कॉन्ट्रैक्ट रहने वाला है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट फेलो सेकंड की बात की जाए जिसमें अट्ठाईस हज़ार सैलरी रखी गई, तो first class graduation in discipline with class M B A, means यहाँ पर MBA वालों के लिए भी, मैनेजमेंट वालों के लिए भी वैकेंसी निकाली गई है। दो पोस्ट यहाँ पर है और दो साल के लिए इनका भी वर्क कॉन्ट्रैक्ट रहेगा। ट्वेंटी एट थाउजेंड यहाँ पर सैलरी रखी गई है। नेक्स्ट लास्ट वन वैकेंसी की बात की जाए तो यहाँ पर प्रोजेक्ट फेलो थर्ड जो हैं इनमें मांगा गया है first class graduation in any discipline like MBA यहाँ पर भी मांगा गया है और यहाँ पर टू ईयर वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी कितनी होगी, थर्टी थाउजेंड होगी। तो क्लियर कर दें जो ये भी वैकेंसी सारी जो पोस्ट के लिए वैकेंसी है basically recruitment on contract basis है। जो ITI वाले बेसिकली हैं या DIPLOMA या B. Tech ज़्यादातर दो साल का है, कुछ ऐसे पोस्ट हैं जो एक साल के लिए भी हैं। इसके बाद आपके परफॉर्मेंस के आधार पर यहाँ पर इंटरनली इंटरव्यू कंडक्ट करवाए जाते हैं, जिसके बेसिस पर फर्दर आपकी मीन्स जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसको एक्सटेंड किया जाता रहता है। मैक्सिमम आप यहाँ फाइव ईयर तक वर्क कर सकते हैं, मीन्स आप यहाँ तक यहाँ पर फाइव ईयर तक वर्क कर सकते हैं, पाँच साल तक जॉब सिक्योरिटी कह सकते हैं एक हिसाब से आपकी होती है। यहाँ पर जो भी कैलकुलेशन वगैरह है होगी, एज वगैरह की कैलकुलेशन जो मीन्स रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन वो इकतीस दस दो हज़ार बीस तक अगर आपके पास है तो आप इन सारे पोस्ट के लिए क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, सबसे मेन बात क्या है, इसमें आपको ना कोई फ़ीस लगनी है और ना ही कोई यहाँ पर एग्ज़ाम होता है। जितने भी आपको वहाँ पर छूट मिलते हैं गवर्नमेंट में अप्लाई करते समय, सारे एज रिलैक्सेशन या फिर जो कट ऑफ वगैरह सारा कुछ यहाँ भी आपको रिलैक्सेशन मिलने वाला है। बट बेसिकली क्या है, आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। ठीक, जो आपकी डिजायर्ड क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसमें अगर आपका सिक्सटी परसेंट है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर सिक्सटी परसेंट के नीचे है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। बात की जाए अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं are requested to mail the application in the prescribed format. यहाँ पर वेबसाइट का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, तो वेबसाइट पर विजिट करके वहाँ पर आपको एक फॉर्म दिया गया है सिक्स पेज का। उस फॉर्म को क्या करना है, आपको फिल करना है, जो कि वर्ड फॉर्मेट में दिया गया है। ठीक है, तो उस फॉर्म को आपको फिल करना, फिल करते समय फॉन्ट आपको लेना है एरियल, फॉन्ट साइज होगा ट्वेल्व। आपको वर्ड फॉर्मेट में फिलअप करना, अपना लेटेस्ट फ़ोटो लगाना है, फिर उसका एक पीडीएफ फाइल भी जनरेट करना है और अपने सारे डॉक्यूमेंट के साथ, अपनी सीवी के साथ, अपने इस फॉर्म को क्या करना है, यहाँ पर वेबसाइट दे रखी, सॉरी यहाँ पर ईमेल आईडी दे रखी है recruitment dot C M T I at the rate N I C dot in. इस पर क्या करना है आपको तेईस दस दो हज़ार पहले, तेईस दस दो हज़ार बीस के पहले आपको यहाँ पर भेज देना है। मीन्स फॉर्म का लिंक हम आप हमने आपको दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। उसको भर करके फिर आपको क्या करना है, अपने डॉक्यूमेंट के साथ, सारे अपने रिज्यूम सीवी के साथ इस दी गई ईमेल आईडी पर तेईस दस दो हज़ार बीस के पहले पहले आपको भेज देना है। ठीक, तो ये थी आज की नोटिफिकेशन जिसमें हमने जाना basically ITI, diploma, BTech, graduation वालों के लिए जो वैकेंसी निकाली गई। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप डिस्क्रिप्शन में, सॉरी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Good luck.